हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप साब I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे सौगत है आपका मेरे आलमन चैनल में आज हम बाद करने वाले हैं डिफर्ट बाक्या के बारे में ये देखिए मेरे पास जिसरी वाक्या की दूसरी वराइटी है मेरे पास डिफर्ट वाइटी है जिसमे यहां तक है पूरा और यह प्लास्टिक बैग में हमएशे मिला हुआ है तो अगर आप डेफन बाक्या का प्लांट अप खदिनारषवे से लेकिब भी लगा सकते हैं या फिर आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं कटिंग से ग्रो करना इसको बहुत आसानी है इसे हम दूसरे नाम से डमकेन के भी नाम से जानते हैं आप इसकी इतनी छोटी सी भी ये नीचे की देख रहे हैं आप इतना छोटा सा एक कटिंग ले लेंगे अगर आप मिट्टी में वैसे नौर में डाल दीजी या यूँ कहाएं कि अगर फेक भी देते हैं तो भी इसकी के दो भी निकेला ही आन डीकेवार है पैक्द को गुण होगा डां अपर इसे कीदे गटिंग का बर्शे कें प्रॉबल्म है कि यह थोड़ा इस प्लांट होता है अगर देना ऑगर दैने होता है ङत। अगर उसको च्यू कर लेता है नि dzi्सstanding Aside प्रेंट्स आप इसको अगर रखते हैं अपने घर में बच्चे चुटे बच्चे पेट्स वगरा से आपको बचा के रखना है और यह बहुत घर को बहुत अट्रेक्टिव लुक देता है इसकी लीफ्स देखे काफी बड़ी लीफ्स होते हैं और कलर भी काफी खुबसूरत ह होता है तो इसकी रिपॉटिंग करना है फ्रेंट्स चलिये हम देह लेते हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे इसको जो हम प्लास्टिक वैग्स देज station फ्लास्ते लग हुआ है तो इसको मिरी और को सायरे इत बहुत स्वाफ्टि लिए से देखिए और मित्टिस के इसकी रिख वाली है वी इसके लिए हम जो मिट्टि तयार करेंगे वह ऐसे ही बालुी मिट्टि होनी चाहिए इह देखे पनेया पासाने सफ़ान से लाए कि इतना अरान से बहुत ही सॉक्ट मेट्टी है तो इसके मिटी को हम क्या करेंगे थोड़ा सा लूस कर लेंगे ये अपरस्ट कर देकितम से अपर और ये शुटा सा पॉर्ट लिया है और इसमेसे दौधरियन hasti तो इसको सबसे पहले हम एक छोटे-छोटे से स्टों से इसकी ड्रेनियू मोल्स को हम बंद कर देंगे तो इसके तरीके से बालू मिट्टी है बालू है इसमें बाकिस भाद वगरा कुछ ने लिए क्योंकि वह खाद की जरूद नहीं होती है बहुत है असानी सपने आप काफी अच्छा ग्रोट करता है तो इस तरीके से पॉट में थोड़ा सा मिट्टी डाल देंगे उसके बाद हम अपने इस प्लांट को यह दिखिए पूरी रूट इसकी मिट्टी निकल गई है यह रूट पूरा घना भरा हुआ है और इसकी देखिए कुछ इस तरीके से मिट्टी देखिए इस तरीके से पॉट में इसको खड़ा कर देंगे यह दिखिए पॉट में आ गया है यह तो फ्रेंट अब इसके चारों तरफ हम कुछ इस तरीके से मिट्टी को भर देंगे और फ्रेंट्स आपको बता दें तो यह बहुत ही खुरत सा इंडूर प्लांट है आप अपर बंड़ होती है और अविक करता रहेंगा तो आप इसको मेडियम लाईट लो लाईट यह ब्राइट में रखना तदा यह रखिए रखिए गार गवाटरिंग के बात करें तो यह बिल्कुर ज़रुरत महीं है आप इसको दर्स फन्दा दिन में जब भी आपको टाम मे तो फ्रेंट से रिपोर्टिंग कर दी हुए और यह मेरा प्लांट फुछी सरीके से हो गया है लग गया है इसमें अब हम इसमें क्या करेंगे वाटरिंग करेंगे वाटरिंग आप जब दे जाद आपको नहीं करनी है लेकिन बीच बीच में करिए कर दश पंदरा दिन गैब तो आपको इसको अच्छे से वाटरिंग करिए जितना यह दिखी स्पेस में चूटा हुआ वहां तक भर दीजिए एक बार पानी ते काफी अच्छे से ग्रोथ कर जाता है और रेनी सीजर में फ्रेंट आप इसको बारिज से जरूर बचाईगा क्या कि ओबर ओर ओटरिंग कर यह प्लांट हमारा सड़ जाता है तो फ्रेंट से रहा था हमारा रीपॉर्टिंग और आप इसको मेडियम लाइट ब्राइट लाइट या इंग दोर में रखें तो अच्छा ग्रोथ करेगा तो फ्रेंट आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं इसे लाइक से करना मत भूलेगा फ्रेंट कॉमेंट करके में बताएगा आपको मेरे वीडियो कैसा लगा थैंक्यू बाबाए